Hello friends, welcome to Knowledge Hub. adrak ki chai के फायदे। अदरक की चाय का प्रयोग कर कई शारीरिक रोगों से बचा जा सकता है। अदरक को प्राय विभिन्न प्रकार के व्यंजनों में मसाले के रूप में प्रयोग किया जाता है। अदरक की चाय की सहायता से कई गंभीर समस्याएँ जैसे बदन दर्द, डायरिया, सिर दर्द, सर्दी जुकाम, फेफड़ों से संबंधित रोग, तनाव, मलती आदि का इलाज किया जाता है। प्रतिदिन अदरक की चाय का सेवन करना दिल के रोगियों के लिए काफ़ी लाभदायक होता है। मधुमेह के रोगियों के लिए अदरक हल्दी की चाय सेवन करना लाभप्रद है। यह रक्त में शुगर के स्तर को नियंत्रित कर मधुमेह से राहत दिलाती है। अदरक की चाय का सेवन करने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। साथ ही ये जलन रोधी, एंटीफंगल, एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल खूबियों से भी भरपूर होती है। इसकी वजह से ये एक हेल्थ टिश्यू को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। वैसे तो अदरक को कई तरह से खाया जा सकता है, लेकिन चाय में इसका इस्तेमाल करना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। एक बार चाय बना लेने के बाद आप अदरक के स्वाद को छिपाने के लिए इसमें पिपरमेंट, शहद और नींबू मिला सकते हैं। जिन लोगों को ठीक से भूख नहीं लगती, वह यदि नियमित रूप से अदरक वाली चाय का सेवन करें तो अच्छे से भूख लगना शुरू हो जाती है। ये चाय अंदर जाकर पाचन के लिए एंजाइमों को मुक्त करने में मदद करती है, जिससे भूख बढ़ जाती है। अदरक की चाय पाचन को बेहतर करने के साथ-साथ फूड के ऑब्जर्वेशन को बढ़ाती है। ठंड के समय नाक बंद होने पर अदरक की चाय काफ़ी असरदार होती है। वातावरण की एलर्जी से होने वाले सांस संबंधी समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप अदरक की चाय का सेवन करें। अदरक के स्ट्रॉन्ग एरोमा और हीलिंग प्रॉपर्टी के कारण अदरक की चाय में तनाव शांत करने का गुण पाया जाता है, जिससे आपका तनाव कम होगा। अदरक की चाय शरीर में ऊर्जा भर देती है। अदरक की चाय पीने से उबासी भरे माहौल से बाहर आने में मदद मिलती है और आप खुद को पहले से ज़्यादा एक्टिव महसूस करने लगेंगे। यही नहीं, दिन भर भाग दौड़ और व्यस्तता से हुई थकान को भी अदरक वाली चाय की एक प्याली गायब कर सकती है। अदरक वाली चाय की सुगंध तनाव को कम करती है और आपको तरोताज़ा महसूस कराती है।
इसका ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि अति सेवन से कई तरह के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। यदि आप खाली पेट अदरक की चाय पीते हैं तो आपका पेट खराब होने की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए इसका उचित इस्तेमाल ही करना चाहिए। Okay friends, thanks for watching this video.